नमस्कार दर्शकों, मैं राकेश मोहन सिंह, आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम। दर्शकों, देश में एक अलग तरह की जंग छिड़ गई है, वो भी भगवान राम के नाम पर। विपक्ष के नेता कहते हैं कि राम को भाजपा ने हाईजैक कर लिया है। जहां भाजपा राम काज करीबे को आतुर है, तो वहीं विपक्ष राम काज में लगातार एजेंडा वाला खलल डाल रहा है, कोशिश कर रहा है कि राम जो राम लला का प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम है उसको कैसे कमतर कर दिया जाए, ऐसा अभी तक लग रहा है और भाजपा इस ऐसा आरोप लगाती है। भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर जहां एक तरफ भाजपा की सरकार अयोध्या को सजाने में लगी है, तो वहीं विपक्ष के नेता RAM MANDIR राम प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने के लिए या तो मना कर रहे हैं या आनाकानी कर रहे हैं। लेकिन इस सब के बीच ओवरसीज कांग्रेस के चेयरमैन का अजीब बयान सामने आया है। सैम पित्रोदा ने कहा कि राम के बारे में तो राहुल गांधी जानते हैं, लेकिन जनता उन्हें समझ नहीं पाती है। लेकिन सवाल ये है दर्शकों की ये वही कांग्रेस है जो कि खलल डाल रही थी जब ये पूरा मामला न्यायालय के पास सामने था, और कांग्रेस के कांग्रेस ने राम के अस्तित्व पर भी सवाल या निशान खड़े किए थे, जैसा बीजेपी ने आरोप लगाए हैं। विश्व हिंदू परिषद, तमाम जो संगठन जो ये रामलला मंदिर कार्यक्रम में शामिल थे उन लोगों ने। तो दोस्तों सुन तो आप इस बात से समझिए, लेकिन आपको ये समझने की आवश्यकता है कि ये वही कांग्रेस और कांग्रेस के राहुल गांधी हैं जो चुनावों के समय जनेऊधारी हो जाते हैं, विष्णु भक्त हो जाते हैं, शंकर भक्त हो जाते हैं और मंदिर मंदिर पर्यटन करने लग जाते हैं। ये पूरी वास्तविकता है राहुल गांधी और कांग्रेस की। 22 जनवरी को अयोध्या में RAM MANDIR के उद्घाटन की तैयारी चल रही है। सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और उससे जुड़े संगठन इसकी तैयारी में जुट गए हैं। 30 तारीख को यानी 30 दिसंबर को प्रधानमंत्री मोदी, मोदी भी अयोध्या को सौगात देने वाले हैं <clears throat> कई परियोजनाओं की। तो इस बीच इंडियन ओवरसीज कांग्रेस के चेयरमैन सैम पित्रोदा ने कहा कि उन्हें यह बात परेशान करती है कि देश की आज की राजनीति में RAM MANDIR और दीप जलाना राष्ट्रीय मुद्दा है। लेकिन दोस्तों वो ये भूल जाते हैं कि राम मुद्दा नहीं है, इस देश की राष्ट्रीय संस्कृति है। उन्होंने न्यूज़ एजेंसी को दिए गए इंटरव्यू में कहा, 2024 का चुनाव देश की नियति तय करने जा रहा है। यह तय करेगा कि भारत भविष्य में क्या रास्ता अपनाएगा और मैं इसे लेकर चिंतित हूं। उन्होंने कहा, मैं इसके बारे में चिंतित हूं क्योंकि धर्म को बहुत अधिक महत्व दिया जाता है। मैं देख रहा हूं कि लोकतंत्र को कमजोर किया जा रहा है, ये मुझे परेशान करता है। हर कोई सोचता है कि देश में सब कुछ प्रधानमंत्री के कारण होता है। हम इस बात के संकेत मिल रहे हैं कि हम गलत दिशा में हैं।
पूरा देश RAM MANDIR और राम जन्मभूमि दिया जलाओ पर अटका हुआ है, यह मुझे परेशान करता है। उन्होंने आगे कहा, मेरे लिए धर्म एक बहुत ही व्यक्तिगत चीज है। राष्ट्रीय मुद्दे शिक्षा, रोजगार, विकास, अर्थव्यवस्था, मुद्रा स्फीति, स्वास्थ्य, पर्यावरण और प्रदूषण उनके लिए मुद्दे हैं, लेकिन कोई इसके बारे में नहीं बोलता। कांग्रेस नेता ने कहा कि इजराइल या पाकिस्तान जैसे धर्म पर आधारित राष्ट्र अमेरिका जैसे लोकतंत्र, स्वतंत्रता और मानवाधिकारों पर बने देशों से बहुत अलग है। आज कांग्रेस ने ऐलान भी किया है भारत न्याय यात्रा का। अब देखना है कि राहुल गांधी का इस पर पूरे मामले पर क्या स्टैंड होता है, राहुल गांधी इस पूरे मसले को कैसे लेते हैं। लेकिन धर्म इस देश का मुद्दा नहीं, इस देश की मान्यता है, संस्कृति है। अगर सैम पित्रोदा इसी तरह की बात कर रहे हैं तो उन्हें एक बार संविधान खोल के देखना चाहिए। उस पर अशोक स्तंभ भी है, कृष्ण का, का चित्र भी है, प्रभु कृष्ण का अर्जुन को उपदेश देते हुए गीता का, विष्णु प्रभु का चित्र भी है। तो हमारा देश जो है वो हमारे मान्यताओं और धर्म के इर्द गिर्द ही चलता है। हाँ, ये है कि वसुधैव कुटुंबकम और सर्वधर्म समभाव वाली भावना इस सनातन में है, तभी ये आ, सनातन का देश सेकुलर सा दिखता है। तो राम इस देश की राष्ट्रीय संस्कृति है, धरोहर है, मर्यादा है। तो कांग्रेस को सोचना चाहिए कि वह अगर जितना ज्यादा राम पर अटैक करेंगे उनको उतना ही बड़ा राजनीतिक डेंट भी पहुंचेगा। इस जब भूमि पूजन शुरू हुआ था राम जन्मभूमि का, तो तब पीएम मोदी ने क्या कहा था वो भी सुनिए आप।
साथियों, हमारे स्वतंत्रता आंदोलन के समय कई कई पीढ़ियों ने अपना सब कुछ समर्पित कर दिया था। गुलामी के कालखंड में कोई ऐसा समय नहीं था जब आजादी के लिए आंदोलन न चला हो। देश का कोई भूभाग ऐसा नहीं था जहां आजादी के लिए बलिदान न दिया गया हो। 15 अगस्त का दिन उस अथाह तप का, लाखों बलिदानों का प्रतीक है। स्वतंत्रता की उस उत्कंठ इच्छा, उस भावना का प्रतीक है। ठीक उसी तरह RAM MANDIR के लिए कई कई सदियों तक कई कई पीढ़ियों ने अखंड, अविरत, एक निष्ठ प्रयास किया है। आज का ये दिन उसी तप, त्याग और संकल्प का प्रतीक है।
RAM MANDIR के लिए चले आंदोलन में अर्पण भी था, तर्पण भी था, संघर्ष भी था, संकल्प भी था। जिनके त्याग, बलिदान और संघर्ष से आज ये स्वप्न साकार हो रहा है, जिनकी तपस्या RAM MANDIR में नींव की तरह जुड़ी हुई है, मैं उन सब लोगों को 130 करोड़ देशवासियों की तरफ से सर झुका करके नमन करता हूं, उनका वंदन करता हूं। संपूर्ण सृष्टि की शक्तियां राम जन्मभूमि के पवित्र आंदोलन से जुड़ा हर व्यक्तित्व जो जहां है इस आयोजन को देख रहा है, वो भाव विभोर है, सभी को आशीर्वाद दे रहा है। साथियों, राम हमारे मन में गढ़े हुए हैं, हमारे भीतर धुल मिल गए हैं। कोई काम करना हो तो प्रेरणा के लिए हम भगवान राम की ओर ही देखते हैं। आप भगवान राम की अद्भुत शक्ति देखिए, इमारतें नष्ट हो गई, क्या कुछ नहीं हुआ, अस्तित्व मिटाने का हर कोई प्रयास हुआ, बहुत हुआ, लेकिन राम आज भी हमारे मन में बसे हैं, हमारी संस्कृति के आधार है। श्री राम भारत की मर्यादा है, श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम है। इसी आलोक में अयोध्या में राम जन्मभूमि पर श्री राम के इस भव्य दिव्य मंदिर के लिए आज भूमि पूजन हुआ है। यहां आने से पहले मैंने हनुमान गढ़ी का दर्शन किया। राम के सब काम हनुमान ही तो करते हैं।
राम के आदर्शों की कलयुग में रक्षा करने की जिम्मेदारी भी हनुमान जी की ही है। हनुमान जी के आशीर्वाद से श्री RAM MANDIR भूमि पूजन का आयोजन शुरू हुआ है।
तो दर्शकों, सुना आप लोगों ने, अब आप लोग बताएं कि आप 22 तारीख को दर्शन करने जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, हमें जरूर लिख भेजें। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए next9political byte। धन्यवाद।